नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल NCERT Hindi tutor पे। तो आज हम पढ़ेंगे chapter one class one subject Joyful Mathematics। तो इस चैप्टर को हम पढ़ेंगे और हिंदी में भी इसे समझेंगे और साथ ही साथ इसके हम क्वेश्चन आंसर्स भी करते चलेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। Chapter one, finding the furry cat. अध्याय एक, मेरी प्यारी बिल्ली ढूंढो। Let us sing, आओ गाएं। Looking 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 for my furry cat. देखो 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 मेरी प्यारी बिल्ली। Are you sitting on the window shade? क्या तुम बैठी खिड़की के ऊपर? Are you sleeping under my bed? क्या तुम सोई पलंग के नीचे? Where are you my furry cat? कहाँ छिपी हो, ऊपर या नीचे? Looking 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 for my furry cat. Are you inside the backpack? देखो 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 मेरी प्यारी बिल्ली, क्या तुम बैठी बस्ते के अंदर? Are you outside the red rack? क्या तुम लाल रैक के बाहर हो? Where are you my furry cat? कहाँ पर हो मेरी furry cat? Come come come, आओ आओ आओ। Come to me my furry cat. आओ मेरी प्यारी बिल्ली। Saw you scratching the bottom of my jar. तुम्हें देखा जार के नीचे खरोंचते हुए। Saw you playing at the top of my car. देखा तुम्हें मेरी कार के ऊपर खेलते हुए। Come to me my furry cat. मेरे पास आओ मेरी furry cat. Come come come, आओ आओ आओ। Come to me my furry cat. मेरे पास आओ मेरी furry cat. Saw you hopping above the hat. कभी टोपी के ऊपर। Saw you hiding below the mat. Here comes my furry cat. कभी दरी के नीचे होकर जल्दी आओ प्यारी बिल्ली, तुम ही हो मेरी प्यारी बिल्ली। Look at the pictures of the poem and encircle correct word. The red ball is under the bed. लाल गेंद पलंग के नीचे है। The cat is on the car. The man is lying under the tree. आदमी पेड़ के नीचे सो रहा है। The cow is outside the house. गाय घर के बाहर है। Where do you put your shoes? आप अपने जूते कहाँ रखते हैं? आंसर, आउटसाइड द रूम, कमरे के बाहर। Where do you throw the garbage? आप कूड़ा कहाँ डालते हैं?
Inside the dustbin, कूड़ेदान के अंदर। Let us play, find the things. आओ खेलें, वस्तुएं ढूंढें। Children can divide themselves into two teams. बच्चे अपने आप को दो समूहों में बांट लें। One team will hide a few things like white chalk, red ball and other items and ask the other team to find them. पहले समूह के बच्चे सफ़ेद चौक, लाल गेंद इत्यादि जैसी कुछ वस्तुएं आसपास छिपाएंगे और दूसरे समूह के बच्चे उन वस्तुओं को ढूंढेंगे। Children can give verbal instructions to find the things using positional words like inside, outside, far, near, above, below, etcetera. इसके लिए अंदर, बाहर, दूर, पास, ऊपर, नीचे जैसी स्थिति से संबंधित शब्दावली का उपयोग करके दूसरे समूह को वस्तुओं को ढूंढने के लिए मौखिक निर्देश देंगे। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए, look for a white thing which is hidden near the board and under the table. सफ़ेद वस्तु ढूंढिए जो बोर्ड के पास है और मेज़ के नीचे छिपी है। Look for a red thing which is outside the classroom and under the tree. लाल वस्तु ढूंढिए जो कक्षा के बाहर और पेड़ के नीचे है। Let us play throw the ball. आओ खेलें, गेंद फेंकें। Each child aims and throws the ball inside the basket. प्रत्येक बच्चा बारी बारी से टोकरी के अंदर गेंद डालने का प्रयास करेगा। When the ball goes inside, other children will say in, and when it goes outside the basket, they say out. जब गेंद टोकरी के अंदर जाएगी तो बाकी बच्चे बोलेंगे अंदर, और जब गेंद टोकरी के बाहर गिरेगी तो बाकी बच्चे बोलेंगे बाहर। इनको हम कहते हैं अंदर, आउट को हम कहते हैं बाहर। Let us do. A. Tick the things which are inside. जो अंदर हैं उन पर सही का चिन्ह लगाइए। तो हमारे फूल टोकरी के अंदर हैं तो हम यहाँ एक टिक लगाएंगे। बच्ची कार के अंदर है तो एक यहाँ टिक लगाएंगे। Tick the things which are outside. जो बाहर है उन पर सही का चिन्ह लगाइए। तो यह भालू हमारा बाहर है घर से, तो एक इस पे हम टिक लगाएंगे और एक टिक हम यहाँ लगाएंगे। ये खिलौने बाहर हैं बॉक्स के। Look at the picture and tick the correct words. चित्र को देखिए एवं उचित शब्द पर सही का चिन्ह लगाइए।
A boy is sitting on oblique under the tree. बच्चा पेड़ पर के नीचे बैठा है। ऑन को हम कहते हैं पर, अंडर को हम कहते हैं के नीचे। तो सही आंसर है इसका the boy is sitting under the tree. बच्चा पेड़ के नीचे बैठा है। यहाँ हमारा बच्चा बैठा है पेड़ के नीचे। Birds are on oblique under the tree. चिड़िया पेड़ पर ऑब्लिक के नीचे बैठी हैं। तो हम देख सकते हैं हमारी चिड़िया यहाँ पे पेड़ पर बैठी हैं। तो इसका आंसर होगा birds are on the tree. चिड़िया पेड़ पर बैठी हैं। Draw a smile below the nose and eyebrows above the eyes. चित्र में मुस्कुराता हुआ चेहरा बनाइए और आंखों के ऊपर भौहें बनाइए। तो मुस्कुराता चेहरा बनेगा ऐसा और भौहें बन जाएंगी यूं। तो आप इसे थोड़ा ठीक से बना लेना। Look at our national flag which is also known as Tiranga. How many colours are there? हमारे राष्ट्रीय ध्वज को देखिए जिसे तिरंगा भी कहा जाता है। इसमें आपको कितने रंग दिखते हैं? There are three colours in our flag. Tick the correct option. उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। Which colour is at the top of the Tiranga? तिरंगे पर सबसे ऊपर कौन सा रंग है? वाइट, सफेद, सेफ्रॉन, केसरिया, ग्रीन, हरा। तो हम देख सकते हैं हमारे टॉप पर है सेफ्रॉन कलर, जिसे हिंदी में कहते हैं हम केसरिया। तो इसका आंसर होगा saffron. Second, which colour is below the white colour on the Tiranga? तिरंगे पर सफेद रंग के नीचे कौन सा रंग है? पिंक, गुलाबी, सेफ्रॉन, केसरिया, ग्रीन, हरा। तो हम देखते हैं ये रहा हमारा वाइट कलर और इसके नीचे हमें दिख रहा है ग्रीन कलर। तो आंसर होगा green. Which colour is above the green colour on the Tiranga? तिरंगे पर हरे रंग के ऊपर कौन सा रंग है? ऑप्शंस वाइट, सफेद, सेफ्रॉन, केसरिया, येलो, पीला। तो हमारा आंसर है वाइट। ये रहा हमारा ग्रीन कलर और ग्रीन के ऊपर है हमारा वाइट कलर। तो आंसर इज वाइट, सफेद। Where is the Ashoka Chakra on the Tiranga? तिरंगे पर अशोक चक्र कहाँ है? ऑप्शंस ऑन अ कॉर्नर, कोने पर, इन द मिडल, बीच में, ऑन अ साइड, किनारे पर। तो आंसर है in the middle.
यहाँ पे ये है हमारा अशोक चक्र जो कि तिरंगे के बिल्कुल बीच में है, इसलिए आंसर होगा हमारा इन द मिडल। छुक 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 गोज आवर ट्रेन, छुक छुक करती रेल चली। Over the hills and downs to the plains, पहाड़ियों के ऊपर और नीचे मैदानों में। छुक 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 गोज आवर ट्रेन, छुक छुक करती रेल चली। Bogies before my bogie, bogies after my bogie, कुछ डिब्बों के आगे डिब्बे, कुछ डिब्बों के पीछे डिब्बे। Make a chain over the rivers and in the rain, एक श्रृंखला बनाओ नदियों के ऊपर और पानी में। छुक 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 गोज आवर ट्रेन, छुक छुक करती रेल चली। A how many bogies are there after engine, engine के पीछे कितने डिब्बे हैं? तो हम आंसर देखते हैं। इंजन हमारा ये रहा रेड में, इसके पीछे हम देखते हैं कितने डिब्बे हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो answer is five. How many bogies are there before the red bogie, <clears throat> लाल डिब्बे के आगे कितने डिब्बे हैं? चलिए देखते हैं। ये रहा हमारा लाल डिब्बा, इसके आगे कितने डिब्बे हैं? One two, so answer is two. Fill the orange colour in the bogies after the red bogie, लाल डिब्बे के पीछे के सभी डिब्बों में नारंगी रंग भरिए। ऑरेंज कलर को हम हिंदी में कहते हैं नारंगी रंग। तो हम देखते हैं कौन सी वो दो बोगीज हैं। तो फर्स्ट बोगी ये, सेकंड ये, इसमें हमें भरना है orange colour. Fill the blue colour in the bogies before the red bogie, लाल डिब्बे के आगे के डिब्बों में नीला रंग भरिए। ब्लू कलर को हिंदी में कहते हैं नीला कलर। तो चलिए हम देखते हैं वो कौन से दो बोगीज हैं। तो रेड बोगी हमारी ये रही, तो इसके आगे की दो बोगीज हैं वन टू, तो इन दो बोगीज में आपको भरना है blue colour. Let us play, आओ खेलें। Children will sing the rhyme and play a game where they all will form a train by holding each other's shoulder. बच्चे कविता पाठ करेंगे एवं एक खेल खेलेंगे जिसमें वे एक दूसरे के कंधे पकड़कर रेलगाड़ी बनाएंगे। Everyone will tell who is before and after each child in the train. सभी बच्चे बताएंगे कि उनके आगे और पीछे कौन है। Here goes our train, here goes our train, no one is before me and Meera is after me. छुक छुक मेरी रेल चली, छुक छुक मेरी रेल चली, मेरे आगे कोई नहीं, मीरा मेरे पीछे खड़ी।
तो ये रही मीरा जो पीछे खड़ी है। Suwali and Rohit are making some groups of objects. Suwali और रोहित वस्तुओं के समूह बना रहे हैं। I have put all the pebbles together. मैंने सारे कंकड़ एक साथ रखे हैं। I have put all the leaves in one group and chalk pieces in another group. मैंने पत्तियों को एक समूह में रखा है और चौक का एक अलग समूह बनाया है। Let us do. आओ करें। Suwali has placed all the buttons in three groups. Suwali ने सभी बटनों को तीन समूहों में रखा है। Why did Suwali make such groups? Suwali ने ऐसे समूह क्यों बनाए हैं? तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे ब्लू कलर के हैं, यहाँ रेड कलर के हैं और यहाँ ग्रीन कलर के हैं। तो answer is Suwali make such groups according to their colours. Suwali ने सभी समूह रंग के अनुसार बनाए हैं। Help Suwali to sort these buttons in other ways by drawing them. Suwali अब इन बटनों के समूह को अलग अलग तरीकों से बनाना चाहती है। आप चित्र बनाकर उसकी सहायता कीजिए। पहले तो सुवाली ने रंग के अनुसार सारे बटनों को अलग किया था। अब आप उनकी शेप के अनुसार उन्हें अलग कीजिए। जैसे कि आप ये देख सकते हो, ये स्क्वायर की शेप में है, ये भी स्क्वायर की शेप में है, ये सर्कल की शेप में है, ये सर्कल की शेप में है। और थर्ड, ये आपको एक आइसक्रीम कोन की तरह दिख रही होगी शेप, ये उस शेप में है। तो आप इन तीन शेप्स के अनुसार भी इन चीज़ों को बांट सकते हैं। एक और तरीका है जिससे आप इन सभी को बांट सकते हैं। आप जैसा देख सकते हो इन पर बनी है डॉट्स, जिन पे दो डॉट्स हैं उन्हें आप एक समूह में रख सकते हैं, जैसे ये, ये, ये। और जिन पे चार डॉट्स हैं जैसे कि ये, ये, इन्हें आप डॉट्स के अनुसार भी समूहों में बांट सकते हैं। तो दो ग्रुप्स हो जाएंगे हमारे, एक तो टू डॉट्स वाले और दूसरा ग्रुप हो जाएगा हमारा फोर डॉट्स वाले। तो वो आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा chapter 1 finding the furry cat यहाँ पूरा होता है। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर और सब्जेक्ट के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और बड़ों का आदर कीजिए और बने रहिए मेरे channel NCERT Hindi tutor पे। धन्यवाद।